गुट मॉर्निंग चिलिरेंज तो आईए आज हमसे भी क्या करेंगे लेटर की पहचान करेंगे बच्चों के साथ एक प्रॉब्लम आती है कि वो जहां पे भी जाते हैं उनकी साथ काफी उनके काफी प्रेशर बनाया जाता है जैसे घर पे पैरेंट्स क्या करते हैं पैंसिल दे देते हैं कि अब जो है आप अपना जो भी है अलफाबेट्स लिखना स्टार्ट कर दो लेटर्स लिखना स्टार्ट कर दो लेकिन मैं यहां पे आज लेकर आई हूँ आपके लिए गेम के थुरू आप A4 एपल पहचान करना सिख जाएंगे तो आईए हम सबी ही यहां प एपल तो क्या करना है आपको आपका जो भी फैबरेट कलर हो आप उस कलर को उठाओ मैंने यहां पर कौन सा कलर उठाया है ब्लू कलर में उठाई हूँ तो आप कलर उठाओ और एफ और एपल पर इस तरीके से सरकल कर दो नेक्स्ट लाइन को सर्च करोगे यहां पर आपको दिख रहा होगा एफ और एपल इसी तरीके से नेक्स्ट लाइन पर आप देख रहे होंगे कि क्या है एफ और एपल यहां लिखा हुआ है तो आपको हर लाइन को सर्च करना है देखना है कि एफ और एपल लिखा हुआ कहां है next line आपको दीख रहा होगा यहाँ पे है इस line में आप सर्च करो कहां पे है A for apple तो आपको क्या है यहाँ दीख रहा होगा A for apple है इस तरीके से आपको इस पे circle कर देना है इस से आपका यह थोड़ी सी मेरी parents से request है कि आप इस तरीके से book लोगे और बच्चों के लिए एक worksheet इस तरीके से तयार करेंगे जिससे आपको फैदा यह होगा कि बच्चों जो है जो भी बच्चा है वो खेल-खेल में later पहचान करना सिख जाएगा इस से आपका एक और फैदा होगा कि जो भी बच्चा है हर एक line में search करेगा जब A for apple तो उसे दूसरी later भी दिखाई पड़ेगे तो वो जो है बच्चा इस later के बारे में भी कुछ न कुछ सोचेगा कुछ न कुछ thinking रखेगा तो इसी तरीके से आपको बनाना है और बच्चे से करवाना है जिससे की बच्चा खुस होकर उमंग के साथ ये आपका जो भी work है वो complete करेगा तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर मैंने कुछ letters लिखे हैं और इधर इसका pictures है तो हमें picture के थूर लेटर सीखना है यहाँ पर मैंने यहाँ पर आपको दीख रहा होगा match the following क्या करना है जो भी आपको later दीख रहा इधर आपको उससे इस picture को match करना है अगर आप नहीं पहचान पा रहे होंगे तो यह क्या करना है आपको देखना है कि later क्या लिखा हुआ है इस picture में भी आपको later same दीखेगा तो बस आप उठाओ color और इस तरीके से आप match कर दोगे जैसे यहाँ पर आपको B दीख रहा होगा तो B को क्या अब हमें यहाँ पर देखना है कि B for ball कहा है तो यहाँ पर आपको same later दीख रहा होगा यह later और यह later आपको same दीख रहा है तो क्या करोगे आप यहाँ से उठाओ और फिर इस तरीके से इसमें match कर दो इसी तरह से यहाँ पर आपको C दीख रहा होगा अब हमें क्या करना है later match करना है कि later कौन सा है तो C for cat आपको यहाँ पर दिखरा होगा, यह आपका यहाँ पे cat है, इसी तरीके से next जो है, आपका later है B, sorry D, D for dog हमें ढूंड़ना है, सच करना है कि D for dog कहा है, तो यहाँ पे आपको दिखरा होगा, D for dog जो है, यहाँ पे है, आपको क्या करना है, same later को match करना है, यहाँ पे D लिखा हुआ है, यहाँ पे से match करेंगे, तो इससे आपका क्या होगा, कि आप picture देखकर अपना later पहचान कर सकते हो, कि A कौन सा है, A for A for क्या होता है, तो आपको यहाँ पे पता चलेगा, A for apple होता है, B for क्या होता है, तो आप यहाँ पे match करोगे, जब तो आप, आपको समझ में आ जाएगा, आपको तो क्या है, यह B for ball है, इसी तरह से आपका C for है, तो C for क्या होता है, तो आप जब भी C को देखोगे, तो आपको इसकी figure, cat की figure आपको, picture आपको याद आएगी, दिमाग में सर्च होगा ऐसा, तो इसी तरह से आपको क्या करना है, हर later को किसी भी picture से match करो, उसके same later से, और फि दिखना है की A for apple, किस तरीके से है, इस तरीके से हमने रखा है, मैं यहाँ पर रख्योजियूस, लाइन से, ताकि क्या हो, बच्चे कनраф्यूज ना हो, कि A के बाद क्या होता है, B के बाद क्या होता है, तो यहाँ पर क्या है, आपको दिख राओगा, एक और उससे फैदा हो लिखा हुआ है तो पैरेंट्स जब भी बच्चे को किसी भी चीज से इंट्रोडक्स करवाएं तो उसके साथ साथ बच्चे को कलर का भी इंट्रोडक्स करवाएं इससे आपका यह होगा कि बच्चे जब भी किसी भी चीज को देखें तो वो कलर का सबसे फर्स्ट जो है कलर क वो पहचान करें, तो आईए, हम सभी यहाँ पर लेटर का जो है, बोल कर स्टार्ट करते हैं, क्या है यह A for apple, B for ball, she for cat, B for dog, E for elephant, तो क्या करना है आपको इस तरीके से repeat करना है, अप A for apple, B for ball, she for cat, D for dog, E for elephant, तो यह था आज का वीडियो, इसे ध्यान पुरक देखेंगे अच्छे से, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, ओके, थैंक यू,